जैमातादी दोस्तों, आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे आप अपना खोया हुआ प्यार वापस पाएं जी हाँ दोस्तों, get your ex back in your life जी हाँ, जैसा कि मैं आपको बता रही हूँ कि आप अपने खोय हुए प्यार को वापस पा सकते हैं अपनी पुरानी प्रेमी का या फिर पुराने प्रेमी को अपनी जिंदगी में वापस ला सकते हैं कैसे जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए क्योंकि मैं आपको एक बहुत ही अच्छूक शक्तिशाली उपाए बताऊंगी अपने प्रेमी को वापस लाने का चाहे वो आपसे बहुत दूर चला गया है या फिर वो आपको हर जगे से वाटसेप पे, कॉल्स पे, अपने दिलो दिमाग पे ब्लॉक कर चुका है लेकिन तब भी आप उसे अपनी जिन्दगी में वापस ला सकते हैं आपकी उसके साथ बहुत ज़ादा लड़ाई हो चुकी है, जगड़े हो चुकी है, ब्रेक अप हो चुका है लेकिन आपके मन में अभी भी अगर उसके लिए प्यार बाकी है और आप चाहते हैं कि वो आपकी जिन्दगी में वापस आ जाए तो दोस्तों इस वीडियो को ज़रूर देखिए और ध्यान से देखिए दोस्तों अगर आपने भी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बेल आइकन को दबा दीजे, जिससे की आपको हमारे नए वीडियो के अपडेट भी मिलते रहीगे तो दोस्तों आपको क्या करना है आपको इत्र लेना है जी हाँ जैसा कि आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये एक शीशी है इत्र की इसी तरह से आपको भी एक अच्छी quality का इत्र लेना है और उसके बाद आपको उसके उपर उसे अभिमंतरित कर देना है अभिमंतरित होता है कि आपको उस पर मंतर भूक देना है और उसके बाद ये इत्र आपके लिए काम करेगा ये इत्र आपके पुराने प्रेवी को आपकी जिन्दगी में फिर से बापस ले आएगा आपको बस एक मंतर का उच्छारण करना होगा याद रखिए दोस्तों ये बहुत ही शक्तिशाली उपाय है ये आपको साथ दिन तक करना होगा साथ दिन में आपका एक्स यानि कि आपका जो पुराना बॉइफरिंड है या पुरानी प्रेवी का है वो आपकी जिन्दगी में वापस आजाएगी सिर्फ साथ दिन की मेहनत आपकी जिन्दगी में आपका प्यार वापस लियाएगी तो दोस्तों रात की समय साथ बज़े के बाद आपको इस उपाय को करना है इत्र की शीशी अपने सामने रखकर आपको बैठना है और उसके बाद इस मंतर का उचारण आपको सिर्फ ग्यारा बार करना है ग्यारा बार आपको बोलना है ओम, क्लिम, कृष्णाय, नमः इस मंतर का उचारण 11 बार करेंगे और शीशी के उपर आपको फूक देना है जी हां शीशी के उपर फूक ना है और शीशी को किसी ऐसी जगे पर रख देना है जहां पर इसे कोई देखने ना पाए साथ दिनों तक आपको ये शीशी छुपा कर रखनी है दोस्तों रोजाना साथ बज़े आपको इसे निकालना है ग्यारा बार मंदर पढ़ना है फूकना है फिर से उसी जगे पर छुपा कर रखते ना है साथ दिन जब आपकी पूरी क्रिया खतम हो जाएगी तो आप इस शीशी को खोल कर इसका इत्र लगाएंगे और दोस्तों इत्र लगाते ही ये इत्र अपना काम करेगा वो लड़की जो आपसे बहुत दूर चाचुगी है वो खुद आपको कॉल करेगी आपके नंबर पर उसका कॉल आएगा आपसे मिलने के लिए वो आपसे समय मागेगी वो आपसे पूछेगी कि वो आपसे कहां मिल सकती है आपके घर पर या घर के बाहर समय पूछेगी, जगे पूछेगी और आपसे मिलने के लिए तड़पने लगेगी एक-एक मिनट आपके बिना उसकी जिंदेगी में भारी हो जाएगा और दोस्तों ये सच में हो सकता है बस आपको सचे मन से इस उपाय को 7 दिनों तक करना होगा और 7 दिन के अंदर अंदर ही आपकी प्रेमी का आपके पास वापस आ जाएगा तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, अगर कोई सवाल पूछना है आपको, अगर आपके मन में कोई शंका है, कोई डाउट है, तो आप हमारे नंबर पे कॉल लगाईए, हमारे वीडियो की स्क्रीन पर आपको नंबर दिखाई दे रहे होंगे, उस नंबर पर आप क